माननीय प्रधानमंत्री जी के मूल मंत्र, घर पे रहो, स्वस्थ रहो, सुरक्षित रहो और जिम्मेदार बनिए और जिम्मेदार बनाइए से शुरू कर रहा हूं। राज्य में कोरोना संक्रमण को घटाने और नागरिकों को इस महामारी से बचाने के लिए प्रशासन के द्वारा सूचनाएं दी गई हैं, जिनके अनुसार पुलिस के द्वारा तमाम प्रयास किए जा रहे हैं। ये सारे प्रयास लोगों के लिए और लोगों के हित में है, इसलिए पुलिस कार्रवाई में सहयोग देने के लिए हमारी ओर से बार-बार अपील की जा रही है। पुलिस के लॉकडाउन को असरकारक बनाने के प्रयासों में कुछ असामाजिक तत्वों द्वारा कानून को हाथ में लेने का प्रयास किया गया है। मीडिया के माध्यम से ऐसे लोगों को मैं स्पष्ट संदेश देना चाहता हूं कि ये प्रवृत्ति किसी भी हालत में बर्दाश्त नहीं की जाएगी और ऐसे लोगों के खिलाफ गुना दर्ज करके सख्त कानूनन कार्रवाई की जाएगी। पुलिस पर हमले की वारदातों में किसी को बख्शा नहीं जाएगा और ऐसे तमाम वारदातों में पासा के तहत सख्त कार्रवाई भी होगी। अहमदाबाद के 16 पुलिस स्टेशन में दो दिन पहले पुलिस के हमले की शिकायत दर्ज हुई, जिसमें दो आरोपियों को पासा के तहत गिरफ्तार किया गया था। ऐसे ही राजकोट ग्राम्य के परदरी में भी पुलिस पर हमले किए वारदात में पासा के तहत कार्रवाई की गई है। लॉकडाउन के दौरान ऐसे कुल 28 गुनाहों में चौंसठ आरोपियों को पासा के तहत जेल भेजा जा चुका है। अपने वतन जाना चाहते श्रमिकों से भी धीरज रखने की अपील है। श्रमिकों को वतन भेजने के लिए सरकार के द्वारा तमाम प्रयास किए जा रहे हैं। माननीय मुख्यमंत्री श्री के द्वारा भी इस दिशा में जल्द से जल्द प्रक्रिया पूर्ण करने के लिए निजी तौर पे मॉनिटरिंग की जा रही है। श्रमिकों के आपके माध्यम से मेरी अपील है कि तंत्र पे भरोसा रखें और सहकार दें। आपको वतन भेजने की व्यवस्था हो तब तक धीरज रखें। और यह भी अपील की है कि किसी भी अफवाह को सच मानकर इकट्ठे ना हो, इनसे आपकी और तंत्र की समस्याएं बढ़ती हैं। आपको वतन भेजने की व्यवस्था होने पर आपको जानकारी दी जाएगी। इन विकट हालातों में किसी भी तरह की अफवाह फैलाना बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। खास करके दो कौमों के बीच अशांति फैलाने की कोशिश करने पर सख्त कार्रवाई की जाएगी।
कल मेहसाना में सोशल मीडिया पे ऐसी पोस्ट करने पर गुना दर्ज किया गया है और हाल में पासा के तहत गिरफ्तारी भी हुई है। आपके माध्यम से फिर से अपील है कि संक्रमण के इस दौरान में लॉकडाउन को लेके लोगों को गुमराह न करें, अफवाह ना फैलाएं। कल डिटेन किए गए वाहनों में से राज्य में कुल छह हज़ार एक सौ उनहत्तर वाहन मुक्त किए गए हैं। अब तक कुल दो लाख छः हज़ार पाँच सौ चवालीस वाहन मुक्त किए जा चुके हैं। सोसाइटी में लगे सीसीटीवी भी चेक किए जा रहे हैं। राज्य में कल ऐसे तेईस गुना दाखिल हुए हैं और बाईस लोगों को पकड़ा गया है। अब तक ऐसे छः सौ उनतीस गुना में आठ सौ चौरासी लोगों को हिरासत में भी लिया गया है। लॉकडाउन के अमल पर पुलिस के द्वारा निरंतर ड्रोन, सीसीटीवी और एएनपीआर के माध्यम से भी नज़र रखी जा रही है। राज्य में कल ड्रोन की मदद से कुल एक सौ पंचहत्तर गुना दाखिल किए गए हैं। अब तक ऐसे कुल ग्यारह हज़ार आठ सौ अठहत्तर गुना दर्ज किए गए हैं और ऐसे गुना में कुल इक्कीस हज़ार अठहत्तर लोगों को हिरासत में भी लिया गया है। सीसीटीवी फुटेज के आधार पर कल कुल अठहत्तर गुना दर्ज करके इक्यासी लोगों को हिरासत में लिया गया है। अब तक ऐसे कुल दो हज़ार आठ सौ छप्पन गुना राज्य में दर्ज किए गए हैं और ऐसे गुना में कुल तीन हज़ार नौ सौ नवासी लोगों को हिरासत में लिया गया है। सोशल मीडिया मॉनिटरिंग के आधार पर गलत खबर या अफवाह के पंद्रह गुना दर्ज हुए हैं। अब तक ऐसे सात सौ सोलह गुनाओं में कुल एक हज़ार चार सौ उनसठ लोगों को हिरासत में लिया गया है। कल सोशल मीडिया के द्वारा अफवाह फैलाने पर पुलिस के द्वारा तेरह अकाउंट बंद किए गए हैं। अब तक ऐसे कुल छः सौ चौहत्तर अकाउंट पुलिस के द्वारा बंद किए जा चुके हैं। एएनपीआर एनालिसिस के द्वारा छत्तीस गुना और आज तक कुल एक हज़ार दो सौ तैंतीस गुना दर्ज किए गए हैं। वीडियोग्राफर द्वारा किए गए शूटिंग के आधार पर कुल दो सौ चार गुना और आज तक ऐसे कुल तीन हज़ार उन्नासी गुना दर्ज किए गए हैं। कल प्रहरी जैसे खास वाहनों पर लगे कैमरे की मदद से पंचावन गुना और अब तक ऐसे कुल एक हज़ार पचास गुना दर्ज किए गए हैं।